तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग दोस्तों? मैं आप लोगों को सैलरी चैप्टर स्टार्ट करा चुका हूं। Salary is the most important topic. Salary में दोस्तों अभी तक हमने जो पढ़ा है एक बार उसका फटाफट से रिव्यू कर लेते हैं। मैंने कल आप लोगों को बेसिक जो पॉइंट्स हैं वो बताए थे in relation to salary chapter. सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई थी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप। दोस्तों सैलरी हेड में टैक्स लगने के लिए एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशन होना बहुत जरूरी है। जब तक पेयर और पेई के बीच में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशन नहीं होगा, सैलरी हेड में दोस्तों टैक्स नहीं लग पाएगा। इसके अलावा दोस्तों मैंने एक बात और बोली थी आप लोगों को कि अगर मान लीजिए सैलरी हेड में टैक्स नहीं लग पाता है तो फिर आप कौन से हेड में टैक्स लगाओगे? तो दोस्तों फिर हम बिजनेस प्रोफेशन हेड में टैक्स लगाएंगे या हम अदर सोर्स में टैक्स लगाएंगे, लेकिन हमें पर्टिकुलर हेड के अंदर टैक्स लगाना पड़ेगा। इसके मैंने एग्जांपल्स भी दिए थे आपको, जैसे पार्टनर को रेम्यूनरेशन मिलता है फर्म से, किसी भी फर्म के पार्टनर को अगर फर्म से रेम्यूनरेशन मिलेगा तो पार्टनर कभी भी फर्म का एम्प्लॉय नहीं होता, इसलिए दोस्तों वो रेम्यूनरेशन बिजनेस इनकम माना जाता है। वो रेम्यूनरेशन दोस्तों सैलरी में टैक्सेबल नहीं होता, वो रेम्यूनरेशन भाई साहब बिजनेस की इनकम माना जाता है। डायरेक्टर को अगर डायरेक्टर फीस मिलती है कंपनी से, तो डायरेक्टर जो फीस होती है ना दोस्तों, डायरेक्टर फीस, वो भी अदर सोर्स की इनकम होती है, राइट, क्योंकि वहां पर भी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशन नहीं है। अच्छा, एम्प्लॉयमेंट फुल टाइम हो या पार्ट टाइम हो, doesn't matter, it is always taxable under the head salary. Section 15 भी हमारा डिस्कस हुआ था, that is called basis of charge. Salary income taxable होती है आइदर ऑन ड्यू बेसिस और either on receipt basis, whichever is earlier. और अगर वो पहले ड्यू बेसिस पर टैक्सेबल है तो रिसिप्ट बेसिस पर नहीं होगी, और अगर सैलरी रिसिप्ट बेसिस पर इन एडवांस टैक्सेबल हो गई है तो दोस्तों फिर वो ड्यू बेसिस पर टैक्सेबल नहीं होगी। एडवांस सैलरी का मतलब है कि वो सैलरी जो ड्यू बाद में होगी लेकिन आपको एडवांस में उसका पैसा मिल गया। तो जब पैसा आपको एडवांस में मिल जाता है तो जिस ईयर में एडवांस मिलेगा उस ईयर में हम उसको टैक्सेबल कर देंगे। एडवांस सैलरी में और एडवांस अगेंस्ट सैलरी में क्या डिफरेंस होता है दोस्तों? एडवांस सैलरी सैलरी होती है और वो जिस ईयर में मिलती है उसी ईयर में टैक्सेबल हो जाती है। लेकिन एडवांस अगेंस्ट सैलरी लोन होती है, वो सैलरी नहीं होती, और लोन कभी भी टैक्सेबल नहीं होता because वो उसको रीपे करना पड़ता है। तो एडवांस सैलरी में और एडवांस अगेंस्ट सैलरी में बहुत बड़ा डिफरेंस है my dear friend. Arrear of salary जिस ईयर में ड्यू होगा उसी ईयर में टैक्सेबल हो जाएगा, हाँ, लेकिन जब वो आपको मिलेगा तब हम उस पर दोबारा टैक्स नहीं लगाएंगे। एक मैंने फॉर्मेट बताया था कि देखो सैलरी इनकम के लिए सारे मॉनेटरी और नॉन मॉनेटरी बेनिफिट आपको लेने पड़ते हैं। सैलरी का मतलब केवल मॉनेटरी बेनिफिट ही नहीं होता, सैलरी के अंदर मॉनेटरी बेनिफिट भी आते हैं और सैलरी के अंदर नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स भी आते हैं my dear friends. दोस्तों जब आप सैलरी इनकम को कंप्यूट करोगे तो आपको क्या करना है, जितने भी बेनिफिट्स हैं वो सारे आपको वहां पर लेने हैं जो एम्प्लॉयर से एम्प्लॉय को मिले हैं इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, चाहे वो बेसिक सैलरी हो, फीस हो, कमीशन हो, बोनस हो, एवरीथिंग, सब कुछ आप लोगों को लेकर चलना है। दोस्तों अलाउंस जो होते हैं बेसिकली वो आज मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा बहुत डिटेल में, परक्यूसिट्स भी हम लोग पढ़ेंगे, रिटायरमेंट बेनिफिट्स भी हम लोग पढ़ेंगे, ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे दोस्तों। उसके बाद जब आप लोग ग्रॉस सैलरी निकालोगे तो ग्रॉस सैलरी में से यू कैन टेक डिडक्शंस, और डिडक्शन हमेशा अंडर सेक्शन 16 मिलते हैं। स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है, एंटरटेनमेंट अलाउंस का डिडक्शन मिलता है गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को, प्रोफेशनल टैक्स का डिडक्शन मिलता है। फाइनली हमारी सैलरी इनकम आती है। दोस्तों अगर आप सैलरी को फॉरगोइंग कर देते हो ड्यू होने के बाद तो इट बिकम्स टैक्सेबल, क्योंकि कोई भी अमाउंट अगर एक बार आपको ड्यू हो गया है और उसके बाद दोस्तों अगर आप उसको छोड़ देते हो, अगर आप उसकी फॉरगोइंग कर देते हो, तो मैं आपको बताना चाहूंगा जैसे ही आप सैलरी को फॉरगोइंग करोगे तो वो आपको पहले ड्यू हो चुकी है, it is called application of income and it becomes taxable. लेकिन दोस्तों यहां पर एक बहुत बड़ा एक्सेप्शन है, सरेंडर ऑफ सैलरी। कोई भी बंदा अगर अपनी सैलरी को सरेंडर कर देता है, कहां सरेंडर कर देता है? सेंट्रल गवर्नमेंट को सरेंडर कर देता है। अंडर एक्ट बना हुआ है, salary surrender act, central government का एक एक्ट बना हुआ है, उसके अंदर अगर आप सरेंडर करोगे, और कोई भी सरेंडर कर सकता है भाई, कोई भी एम्प्लॉय सरेंडर कर सकता है, तो नथिंग इज टैक्सेबल। जबकि यहां पर भी सैलरी आपको ड्यू हो गई थी, लेकिन यहां पर आप अमाउंट को टैक्सेबल नहीं करोगे। सैलरी पेड टैक्स फ्री का मतलब ये नहीं होता कि टैक्स नहीं लगेगा। सैलरी पेड टैक्स फ्री का मतलब है कि उस सैलरी का टैक्स एम्प्लॉयर ने जमा करा दिया, एम्प्लॉयर ने पे कर दिया। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, एम्प्लॉय की मॉनेटरी ऑब्लिगेशन को अगर एम्प्लॉयर पे करेगा तो it is also perquisite my dear friend, और perquisite is also part of your gross salary. तो अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को कोई भी बेनिफिट देता है, whether in terms of tax, अगर एम्प्लॉय का टैक्स भी एम्प्लॉयर जमा कराएगा तो the tax also becomes part of your gross salary. वो जो टैक्स होगा ना टैक्स, वो भी ग्रॉस सैलरी का पार्ट बन जाएगा। प्लेस ऑफ अक्रूवल कहां माना जाता है? जहां पर आप सर्विस रेंडर्ड करते हो वहां पर माना जाता है। लेकिन दोस्तों याद रखना, आपको पैसा कहीं भी मिले, अगर आपने सर्विस इंडिया में दी है तो it becomes taxable, whether you are non resident और रेजिडेंट डजेंट मैटर। लेकिन दोस्तों एक बात और बताना चाहूंगा, एक बात और बताना चाहूंगा, अगर आप एम्बेसी में काम करते हो, आप इंडिया के बाहर काम करते हो और आप इंडिया के सिटीजन हो, और इंडिया की सरकार, भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगर आपको पैसा देती है तो वो सारा पैसा, चाहे आप इंडिया के बाहर काम करो, चाहे आप इंडिया के बाहर नौकरी करो, वो जितना भी पैसा भारत सरकार आपको देगी वो सारा का सारा अमाउंट आपकी इनकम माना जाएगा कि आपने उसको इंडिया से अर्न किया है। अब आप चाहे भले ही नॉन रेजिडेंट हो, लेकिन अगर इंडिया की गवर्नमेंट ने पैसा दिया है तो इनकम इंडिया से कमाई हुई मानी जाएगी। और दोस्तों मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि अलाउंस और परक्यूसिट्स जब जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऐसे लोगों को देती है इंडिया के बाहर, वो हमेशा एग्जेम्प्ट होते हैं। मैं जब आपको अलाउंस और परक्यूसिट पढ़ाऊंगा तो वहां पर यह बात मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, आज का हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। दिल थाम कर बैठिएगा दोस्तों, that is very very important topic, allowance. तो आज हम लोग अलाउंस के बारे में डिस्कस करेंगे कि भाई ये अलाउंस क्या चीज होती है। तो आप लोग बिल्कुल सावधान हो जाइए, अपना कॉन्सेप्ट रजिस्टर, अपने कॉन्सेप्ट नोट्स यहां पर निकाल लीजिए और अलाउंस के बारे में डियर आज हम बहुत डिटेल से समझने वाले हैं। आज हम इसको बहुत डिटेल में यहां पर डिस्कस करेंगे। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग पहले समझने पर ध्यान दो, फिर मैं आपको प्रॉपर टाइम भी दूंगा, फिर आप लिख लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि भाई मुझे लिखने में थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग रहा है तो आप वीडियो को बीच में पॉज करके भी लिख सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये नोट्स आपको कॉपी में बनाने हैं, मैं आपको गारंटी देता हूं कॉपी में बनाने से चीजें आपको बहुत जल्दी से याद हो जाती हैं दोस्तों, बहुत जल्दी से याद हो जाती है। तो आज हम लोग दोस्तों अलाउंस के बारे में डिस्कस करेंगे कि भाई ये अलाउंस क्या चीज होती है और अलाउंस जो होते हैं इनके बारे में आज हम बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अलाउंस क्या होता है भाई साहब? अलाउंस एक मॉनेटरी पेमेंट होता है। अलाउंस जो होता है वो क्या होता है? एक मॉनेटरी पेमेंट होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? अलाउंस, ठीक है। और ये हर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को देता है ड्यूरिंग द जॉब. दोस्तों जब आप नौकरी करते हो तो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को किसी पर्टिकुलर काम के लिए, किसी पर्टिकुलर पर्पज के लिए पैसा देता है, मनी देता है, कैश देता है। तो वो जो पैसा, वो जो मनी दी जाएगी, that is called allowance. Allowance are given always in monetary form my dear friend. Allowance का जो पैसा दिया जाएगा वो हमेशा मॉनेटरी फॉर्मेट में दिया जाएगा, always given in monetary format. वो हमेशा आपको कौन से फॉर्म में दिया जाएगा भाई? मॉनेटरी फॉर्म में दिया जाएगा, मॉनेटरी फॉर्म में दिया जाएगा। तो अलाउंसेस जो होते हैं दोस्तों, it is always given to the employee to meet some particular requirements like house rent, expenses on uniform, conveyance, like that. एक एम्प्लॉय को बहुत सारे काम करने होते हैं डियर। जब वो नौकरी करता है तो उसको बहुत सारे काम करने होते हैं। You can say उसको मकान का किराया, उसको मकान किराए पर लेना होता है, उसको यूनिफॉर्म, कई बार कई जॉब्स में यूनिफॉर्म होती है, कई बार आपको ट्रैवलिंग करनी पड़ती है, कन्वेंस चाहिए होता है आपको। तो एम्प्लॉयर आपको एक फिक्स सम ऑफ मनी देता है कि ले भाई ये पैसा पकड़ और इस काम को करके आ, ठीक है। तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? अलाउंस बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं भत्ता।
तो अलाउंस अगर आपको मिलेगा तो उसका आप टैक्स ट्रीटमेंट क्या करोगे? तो दोस्तों आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, मैंने यहां पर तीन टाइप्स के अलाउंसेस के बारे में लिखा है। सबसे पहले मैंने उन अलाउंसेस के बारे में लिखा है जो कि फुल्ली टैक्सेबल है। My dear friends, fully taxable. सबसे पहले मैं आपको वो अलाउंस बताने जा रहा हूं जो कि फुल्ली फुल्ली क्या है, टैक्सेबल। इसके बाद मैं आपको वो अलाउंस बताऊंगा जो कि पार्टली टैक्सेबल है, पार्टली। और इसके बाद मैं आपको वो अलाउंस बताऊंगा जो कि फुल्ली फुल्ली एग्जेम्प्ट है। तो there are three types of allowances. सबसे पहले वो अलाउंस जो फुल्ली फुल्ली टैक्सेबल है। फिर हम फुल्ली का मतलब होता है कि जितना पैसा मिला है, जितना अमाउंट आपको एम्प्लॉयर से मिला है, वो पूरा का पूरा अमाउंट क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। उसे हम बोलते हैं फुल्ली फुल्ली टैक्सेबल। एक होता है पार्टली टैक्सेबल, मतलब जितना अलाउंस मिला है, जितना अलाउंस मिला है उसका कुछ पार्ट तो एग्जेम्प्ट हो जाएगा और कुछ पार्ट जो है वो हमारा टैक्सेबल हो जाएगा। उसको हम बोलते हैं पार्टली टैक्सेबल। क्या बोलते हैं उसको? Partly taxable. और एक होता है भाई साहब फुल्ली एग्जेम्प्ट, कितना भी अलाउंस मिल जाए it can not become part of your taxable salary. देखो मैं आपको अलाउंस नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि अलाउंस तो always given in your question. मैं तो आपको यह पढ़ाने वाला हूं कि भाई जो अलाउंस आपको क्वेश्चन में गिवन है उसे आप टैक्सेबल करोगे नहीं करोगे, वो बात मैं आपको यहां पर बताऊंगा। उसमें से एग्जम्पशन कितनी मिलेगी वो बात मैं आपको बताऊंगा। तो हम अलाउंसेस को स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्तों, और सबसे पहले मैं आप लोगों को जो पार्टली टैक्सेबल अलाउंस है वो यहां पर पढ़ाने वाला हूं। पार्टली का मतलब होता है जिसमें कुछ पार्ट टैक्सेबल हो सकता है, कुछ पार्ट एग्जेम्प्ट हो सकता है। तो सबसे पहले हम उन अलाउंसेस के बारे में डिस्कस करेंगे जो पार्टली टैक्सेबल वाली कैटेगरी में आते हैं। तो कौन कौन से अलाउंस हैं भाई जो पार्टली टैक्सेबल वाली कैटेगरी में आते हैं? तो there are two types, there are two types, दो तरह के ऐसे अलाउंस होते हैं जो पार्टली टैक्सेबल वाली कैटेगरी में आते हैं। एक तो होते हैं एक्सपेंसेस बेस और एक होते हैं भाई साहब लिमिट बेस। एग्जम्पशन मैं आपको पढ़ाऊंगा दोस्तों, मैं आपको अलाउंस नहीं पढ़ाऊंगा, मैं आपको अलाउंस पर मिलने वाली एग्जम्पशन पढ़ाऊंगा, क्योंकि अलाउंस तो क्वेश्चन में पहले से गिवन होगा। आपको तो बस ये चेक करना है कि भाई जितना अलाउंस हमारे क्वेश्चन में गिवन है उसमें से हम कितनी एग्जम्पशन ले पाएंगे। That is the point my dear friend. ये बात आपको यहां पर समझकर और सीखकर चलनी है। तो चलो भाई सबसे पहले पार्टली टैक्सेबल अलाउंस के बारे में बात करते हैं। दोस्तों ये जो अलाउंस मैं आपको अभी अभी पढ़ाने जा रहा हूं इसमें आपको एग्जम्पशन कैलकुलेट करनी है। मैंने कल आपको फॉर्मेट भी बनवाया था कि भाई पहले अलाउंस का जितना अमाउंट मिला है वो अंदर लिख लो और उसमें से एग्जम्पशन को क्या कर दो, माइनस। तो एग्जम्पशन कितनी मिलेगी ध्यान से सुनिएगा।
यहां पर दोस्तों एग्जम्पशन जो होती है ना वो दो टाइप की होती है। There are two types of exemption. The first one is called expenses base and the second one is called limit base. तो there are two types of exemption. Partly taxable में दो तरह की एग्जम्पशंस होती हैं, एक तो होती है एक्सपेंसेस बेस, एक होती है लिमिट बेस। चलो पहले हम एक्सपेंसेस बेस की बात करते हैं। एक्सपेंसेस बेस का मतलब यह है कि जितना अलाउंस आपको मिला है, अच्छा कितना मिला है that is given in your question. भाई जितना पैसा आपको दिया जाएगा अलाउंस के फॉर्मेट में वो तो क्वेश्चन में पहले से मेंशन्ड होगा, उसमें से जितना अमाउंट आपने खर्च कर दिया है, जितना अमाउंट आपसे दोस्तों एक्सपेंड हो गया है, जितना आपने स्पेंड कर दिया है for official duties not personal purpose, ध्यान रखना, जितना पैसा मिला है वो क्वेश्चन में गिवन होगा, उसमें से आपने कितना खर्च कर दिया, स्पेंड कर दिया, वो भी क्वेश्चन में गिवन होगा। तो उतना अमाउंट तो आप लेस कर दो और बैलेंस जो बच गया है that will become taxable, that will become taxable my dear friend. बाकी बचा जो अमाउंट होगा वो यहां पर क्या हो जाएगा, बाकी बचा अमाउंट जो होगा वो यहां पर टैक्सेबल हो जाएगा। तो आप मेरी बात को बहुत अच्छे से समझ पा रहे होंगे। तो इसके अंदर भाई साहब मैं आपको छह नाम बताऊंगा, one two three four five six. आपको दोस्तों केवल ये छह नाम याद रखने हैं। अच्छा, इसमें कुछ नहीं करना, आपको केवल नाम याद रखना है, केवल आपको इन अलाउंस के नेम याद होने चाहिए, बिकॉज कितना पैसा मिला है that is given in your question, कितना आपने उसमें से एक्सपेंडिचर कर दिया that is also given in your question. ठीक है, तो सबसे पहला नाम निकलकर आता है ट्रेवलिंग अलाउंस। दोस्तों एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को ट्रेवल करने के लिए अलाउंस देता है, from one place to another, एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रैवल करने का पैसा देता है, जिसको हम लोग ट्रैवलिंग अलाउंस बोलते हैं। जैसे बहुत सारे लोगों का सेल्स का जॉब होता है दोस्तों, सेल्स का जॉब, उनको बहुत ज्यादा ट्रैवलिंग करनी होती है, तो उसके लिए एम्प्लॉयर उनको क्या देता है, पैसा देता है। ठीक है, अब जैसे मान लो आपके क्वेश्चन में, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया और वहां ट्रैवलिंग अलाउंस आपको मिला है मान लो पूरे साल भर में पंद्रह हजार का, तो जब आप टैक्सेबल सैलरी निकालोगे तो पंद्रह हजार ट्रैवलिंग अलाउंस लिखोगे, माइनस करोगे आप एग्जम्पशन, क्योंकि हर बंदा क्या लेना चाहता है, एग्जम्पशन लेना चाहता है। अब एग्जम्पशन जो मिलेगी वो एक्सपेंडिचर पर बेस्ड है। किस पर बेस्ड है, एक्सपेंडिचर पर। मान लो दोस्तों क्वेश्चन में लिखा है कि दस हजार रुपया आपने खर्च कर दिया, लेकिन ये एक्सपेंडिचर जो होता है ना भाई साहब वो ऑफिशियल पर्पज के लिए होना चाहिए। तो क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि दस हजार का खर्चा हुआ है और ऑफिशियल हुआ है, तो उतनी आप लोग यहां पर एग्जम्पशन ले लो।
बैलेंस अमाउंट आपका टैक्सेबल हो जाएगा। जो पांच हजार रुपए बैलेंस अमाउंट है that will become taxable. Sir एक बात बताओ, अगर ये दस हजार का खर्चा पर्सनल लिखा हुआ होता तो, तो भाई साहब फिर हम एग्जम्पशन नहीं लेते, फिर तो भाई साहब पूरे के पूरे पंद्रह हजार को ही टैक्सेबल करना होता, क्योंकि आपने एक्सपेंडिचर तो किया है लेकिन आपने एक्सपेंडिचर पर्सनल पर्पज के लिए कर दिया, ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ है। So you can not claim any type of exemption. Sir एक बात बताओ, अलाउंस पंद्रह हजार तो लिखा है और दस हजार का खर्चा भी बताया है, लेकिन सर ये तो बोला ही नहीं क्वेश्चन में कि ऑफिशियल किया है या पर्सनल, तो हम क्या माने? दोस्तों जब क्वेश्चन में कुछ नहीं दे रखा हो कि वेदर इट इज ऑफिशियल और पर्सनल, तो आप उसको ऑफिशियल ही मानना। In absence of information you should assume it is official expenditure. तो ऑफिशियल अगर मानोगे तो माइनस हो ही जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो ये बात आप लोग यहां पर विशेष ध्यान रखेंगे। सबसे पहला नाम आता है ट्रेवलिंग अलाउंस का। जितना पैसा मिला है लिख लो भाई, और उसमें से जितना खर्च हो गया वो माइनस कर दो, तो बैलेंस अमाउंट आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल। अब कितना मिला है वो भी क्वेश्चन में होगा, कितना खर्च हो गया that is also given in question. Sir एक बात बताओ, है, ऐसे तो मान लो कोई ये बोले कि जी मेरा तो सोलह हजार खर्च हो गया, ये लो मिले तो पंद्रह हजार थे लेकिन एक्सपेंडिचर सोलह हजार हो गया, तो क्या करेंगे? तो भाई साहब देखो, बाहर माइनस एक हजार तो लिखना मत, गलत है ये, क्योंकि एग्जम्पशन जो मिलती है ना, एग्जम्पशन वो कभी भी इनकम से ज्यादा नहीं हो सकती। अब आपकी इनकम मान लो पंद्रह हजार है और आपने खर्चे किए हैं सोलह हजार, तो भाई आप एग्जम्पशन सोलह कैसे ले लोगे? आप ज्यादा से ज्यादा एग्जम्पशन पंद्रह हजार ले सकते हो, तो your balance amount is zero, तो टैक्सेबल जीरो होगा। माइनस एक हजार मत कर दियो कि लो जी मैं सरकार से टैक्स मांग लूंगा, सरकार मेरे से क्या मांगेगी, ऐसे काम मत कर दियो। तो कुल मिलाकर बात यह है कि जो एग्जम्पशन मिलती है वो कभी भी इनकम से ज्यादा नहीं हो सकती। एग्जम्पशन जो मिलती है ना दोस्तों, वो कभी भी इनकम से ज्यादा नहीं हो सकती। पक्की बात है? Yes sir. सर एक बात बताओ, हमें ट्रैवलिंग अलाउंस पंद्रह हजार दिया है पूरे ईयर का, क्योंकि कैलकुलेशन पूरे साल की होती है प्रीवियस ईयर की, और सर हमें कुछ बोला ही नहीं कि खर्चा हुआ नहीं हुआ, कुछ नहीं बताया हमको। तो भाई जब क्वेश्चन में कुछ नहीं बताया तो आप अज्यूम करो कि खर्चा नहीं हुआ है, और ये बात आप लिखकर भी आओ नीचे वर्किंग नोट में कि we assume that the amount has not been spend और नॉट बीन एक्सपेंडेड, ऐसे लिखो आप, तो इसका मतलब पूरा अमाउंट ही क्या हो जाएगा, टैक्सेबल।
तो बोलो भाई, बात समझ में आई आपको? तो सबसे पहले मैं आपको वो अलाउंस पढ़ा रहा हूं जिनमें एग्जम्पशन मिलती तो है लेकिन it is based on expenditure. और ये बात ध्यान रखना भाई, वो जो एक्सपेंडिचर होता है ना वो भी ऑफिशियल पर्पज के लिए होना चाहिए। अगर आपने एक्सपेंडिचर पर्सनल पर्पज के लिए किया है तो you can not claim any type of exemption. ठीक है, समझ में आया? तो इसमें केवल नाम याद रखना है। तो पहला नाम याद रहेगा ट्रैवलिंग अलाउंस, दूसरा डेली अलाउंस। दोस्तों जब हम लोग ट्रैवलिंग करते हैं ना तो ड्यूरिंग द ट्रैवल हमारे कुछ खर्चे होते हैं। भाई आदमी ट्रैवल करेगा तो रास्ते में कुछ खर्चे होंगे, कुछ रिफ्रेशमेंट लेगा, चाय पानी का खर्चा होगा, और भी कई शौक हो सकते हैं आपको छोटे मोटे। तो उसके लिए एम्प्लॉयर आपको डेली अलाउंस देता है, डेली अलाउंस। इसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं टीएडीए, टीएडीए। आपने सुना भी होगा कभी कभी कि भाई मेरे को टीएडीए मिला है। अगर नहीं सुना है भाई तो जब आप ट्रेनिंग करोगे ना, सीए वाला जो ट्रेनिंग होता है आप लोगों का, या सीएस का ट्रेनिंग या सीएमए का जो ट्रेनिंग होता है, उस ट्रेनिंग के अंदर आप लोगों को ये सारी बात सीखने को मिलेंगी। वहां पर आपको मान लो कहीं काम से बाहर भेजा, ऑडिट पर भेजा या कोई और अदर काम के लिए भेजा, तो वो लोग आपको क्या करेंगे, पैसा देंगे टीए और डीए का। एक ट्रैवलिंग अलाउंस मिलेगा, एक डेली अलाउंस मिलेगा। हम भी देते हैं, मेरा खुद का फर्म है जयपुर के अंदर, प्रैक्टिस फर्म है मेरा। आप लोग को अगर काम सीखना है, आपको ट्रेनिंग करना है तो मेरे से जरूर कांटेक्ट करिएगा एग्जाम के बाद। आप लोगों को पूरा टैक्सेशन का प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगा। अभी तो पूरा थ्योरेटिकल नॉलेज है, फिर प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगा, राइट। ध्यान रखना भाई इस बात का। तो ये टीएडीए मिलता है। अब कुछ लोग कहते हैं जी मेरे को जितने पैसे मिलेंगे मैं तो सारे के सारे बचा लूंगा। अच्छा बचा लो, मुझे क्या दिक्कत है कि सर मैं तो लिफ्ट लेके चला जाऊंगा, सारे पैसे बचा लूंगा, मैं टीएडीए का एक रुपया खर्च नहीं करूंगा। मत कर खर्च, क्योंकि एम्प्लॉयर पैसे वापस थोड़ी लेता है कि लो भाई हमने आपको पंद्रह हजार दिए थे, लाओ जी लाओ, आपका खर्चा तो दस हजार ही हुआ है, पांच हजार वापस दो। ना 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 ना, एम्प्लॉयर ने एक बार पंद्रह हजार दे दिए, अब ये आपका टेंशन है कि आप कैसे करोगे काम। बचाओ तो अच्छी बात है, नहीं बचाओ तो अच्छी बात है। सर एक बात बताओ, आपने बोला कि एम्प्लॉयर ने ट्रैवलिंग अलाउंस दे दिया फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का, ओके। तो सर एक बात बताओ, प्रैक्टिकली में तो सब लोग यही कहते होंगे ना कि मेरा तो पूरा ही खर्च हो गया पंद्रह हजार, बल्कि ये कहते होंगे सोलह हजार हो गया, सत्रह हजार हो गया, कोई कम क्यों बताएगा, ताकि नथिंग शैल बी टैक्सेबल। हाँ प्रैक्टिकली ऐसा ही होता है दोस्तों। मेरे ऑफिस में जितने भी क्लाइंट आते हैं ना दोस्तों, जितने भी, उन सबके मैंने एक चीज देखी है कि ये जो अलाउंस होते हैं ना एक्सपेंडिचर वाले, ये वाले, ये एक्सपेंडिचर वाले जो अलाउंस है, ये भाई साहब वो पूरा खर्चा दिखाते हैं, क्योंकि खर्चा दिखाने में जा क्या रहा है भाई।
आपको बिल ही तो बनवाने हैं तो बिल तो आराम से बन जाते हैं। तो लोग प्रैक्टिकली में देखो, क्वेश्चन में तो जितना खर्चा बताएंगे अपने को उतना लेस करना है, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में लोग क्या करते हैं भाई, जितना मिला है उतना खर्चा पूरा दिखाते हैं, ताकि nothing shall be taxable, nothing shall be taxable. बोलो भाई, बात समझ में आई या नहीं आई? Is it clear और नॉट? हाँ सर, बात बहुत जोर से आ रही है समझ में। तो ये सारी बात दोस्तों मैंने आप लोगों को यहां पर बता दी है। तो सबसे पहले ट्रैवलिंग अलाउंस हो गया, अब उसके बाद में हो जाता है ट्रैवलिंग के बाद में डेली अलाउंस। डेली अलाउंस आपको जब आप ट्रैवल करोगे तो वो भी मिलेगा। अच्छा, इसमें भी वही बात है, जितना एक्सपेंडिचर हो जाएगा उतना माइनस कर दो और बैलेंस पार्ट को क्या कर दो, टैक्सेबल। इसके बाद आता है कन्वेंस अलाउंस। अब आप कहोगे सर ट्रैवलिंग और कन्वेंस तो सेम होता है, ना जी ना, थोड़ा सा फर्क है। देखो, travelling allowance from one place to another place travel करने के लिए मिलता है। जैसे मान लो मैं जयपुर का रहने वाला हूं और मैं नौकरी कर रहा हूं, तो मुझे जयपुर से मान लो दिल्ली भेज रहे हैं या मुझे जयपुर से मुंबई भेज रहे हैं, तो मैं जब ऑफिस के काम से एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जाऊंगा तो that is called travelling allowance. लेकिन सपोज करो मेरी जॉब जयपुर के अंदर है, जयपुर राजस्थान गुलाबी नगरी में, पिंक सिटी, तो भाई ये जो जयपुर है यहां पर मेरी जॉब है, तो जयपुर के अंदर जो लोकल काम है, लोकल मतलब जो जयपुर के अंदर जो मुझे काम करना है लोकल वर्क, उसके लिए अगर मुझे अलाउंस दिया जाता है ना, तो that allowance will be called conveyance allowance. तो अगर आपको one place to another place पर जाने के लिए पैसा दिया जा रहा है तब तो हम बोलते हैं ट्रेवलिंग अलाउंस। और जयपुर में जो ऑफिशियल लोकल ड्यूटीज है उसके लिए अगर पैसा मिलेगा तो that is called conveyance allowance. दोस्तों फिर हम उसको कन्वेंस अलाउंस बोलेंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? तो travelling allowance from one place to another place दिया जाता है और कन्वेंस अलाउंस दिया जाता है कि जिस जगह पर आपका ड्यूटी है, जहां पर आपकी जॉब है, वहां के लोकल वर्क्स को करने के लिए जो अलाउंस दिया जाएगा that is called conveyance allowance. ठीक है, तो इन सब का एक ही ट्रीटमेंट है भाई, जितना खर्चा हो गया है माइनस कर दो। और ये जरूर ध्यान रखना कि खर्चा जो होता है वो ऑफिशियल पर्पज के लिए होना चाहिए, और एग्जम्पशन किससे ज्यादा नहीं मिलेगी, जो अलाउंस का अमाउंट है उससे ज्यादा आपको एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, राइट। चलो नेक्स्ट पर आते हैं दोस्तों, और नेक्स्ट का नाम है हेल्पर अलाउंस। अब आप बोलोगे सर ये हेल्पर अलाउंस क्या चीज है? मान लो दोस्तों एम्प्लॉय किसी जॉब में है और बहुत ज्यादा काम कर रहा है। एक दिन वहां पर एम्प्लॉयर आ गया, मालिक आ गया कि अरे भाई एम्प्लॉय बहुत काम कर रहे हो, कि मालिक करना पड़ता है, पापी पेट का सवाल है, घर पर छोटे छोटे हैं, उनका कैसे पालन पोषण हो, तो मालिक को दया आ गई, मालिक ने बोला कि भाई इतना काम करते हो, एक हेल्पर रख लो। तो एम्प्लॉय ने बोला जी मैं हेल्पर कहां से रख लूं, मेरी खुद की सैलरी देखिए जो मैं हेल्पर रख लूं। कि अरे भाई टेंशन ना लो, हेल्पर रखने के लिए मैं तुम्हें अलग से अलाउंस दूंगा। कि हाँ मालिक दे दो, कितना दूंगा? सपोज पांच हजार रुपया महीना। तो इसका मतलब अगर आपने पूरे ट्वेल्व मंथ्स जॉब करी है तो आपको हेल्पर अलाउंस कितना मिला होगा? सिक्सटी थाउजेंड। लेकिन सपोज करो हेल्पर अलाउंस मिल गया है फिर भी हेल्पर नहीं रख रहा, सारे पैसे बचा रहा है, तो बताओ दोस्तों इसमें से क्या आप एग्जम्पशन लोगे? नहीं। कैसे लोगे, जब खर्चा ही नहीं किया तो कैसे लोगे? इसका मतलब पूरे सिक्सटी थाउजेंड क्या हो जाएंगे? टैक्सेबल हो जाएंगे ना? बोलो हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे? हाँ जी हो जाएंगे। और मान लो उसने हेल्पर रखा दो हजार रुपए महीने का, मतलब मिले तो पांच हजार थे लेकिन उसने हेल्पर रखा दो हजार महीने का, तो बताओ एग्जम्पशन कितनी मिलेगी? चौबीस हजार मिलेगी, है ना, चौबीस हजार मिलेगी। तो इसका मतलब थर्टी सिक्स थाउजेंड हमारा क्या हो जाएगा? टैक्सेबल। तो ये है भाई साहब हेल्पर अलाउंस। तो इन अलाउंस में आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, इनमें केवल आपको नाम याद रखना है दोस्तों। जब आप नाम याद रख लोगे तो उसी से आपका काम हो जाएगा। इसके बाद आता है रिसर्च और एकेडमिक अलाउंस। ये क्यों दिया जाता है? मतलब एग्जामिनर आपसे ये पूछेगा नहीं कि भाई ट्रैवलिंग अलाउंस क्यों देते हैं, डेली अलाउंस क्यों देते हैं, ऐसा नहीं पूछेगा। आपको तो बस एग्जम्पशन पता होनी चाहिए कि मुझे एग्जम्पशन कितनी लेनी है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन नहीं आते कि बड़ा जाई भाई इसका मीनिंग बताओ, वो तो मैं आपको एक जस्ट नॉलेज के लिए बता रहा हूं। तो जैसे एक होता है भाई साहब रिसर्च और एकेडमिक अलाउंस। अब आप बोलोगे सर ये क्या होता है रिसर्च और एकेडमिक अलाउंस? दोस्तों मैं आज आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताता हूं। जब आप पढ़ाई कर रहे होते हो ना, जब आप पढ़ाई कर रहे होते हो, व्हेन यू आर स्टडिंग, तो आपका नॉलेज का लेवल सबसे ज्यादा होता है। बताओ क्यों? क्योंकि आप सारे सब्जेक्ट्स के टच में होते हो। आप अकाउंट्स भी पढ़ते हो, आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी पढ़ते हो, आप कॉस्ट अकाउंटिंग भी पढ़ते हो, आप लॉ भी पढ़ते हो, एवरीथिंग आप पढ़ते हो, आप टैक्स भी पढ़ते हो, आप आईटी का कोई सब्जेक्ट भी पढ़ते हो तो कंप्यूटर के भी टच में होते हो। लेकिन दोस्तों जब आप अपनी प्रोफेशनल डिग्री ले लेते हो तो आपको एक स्पेसिफिक एरिया में काम करना पड़ता है। जैसे अभी मेरा एग्जांपल ले लो, पिछले कई सालों से दोस्तों मैं केवल टैक्स ही टैक्स पढ़ाता हूं, मेरा प्रैक्टिस भी टैक्स का ही है। तो बताओ मेरे को जो ज्यादा मेरी स्पेशलिस्ट है वो टैक्स है। अब आप मेरे से अगर अकाउंट्स के बारे में कुछ पूछोगे या आप मेरे से फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बारे में कुछ पूछोगे तो मुझे नहीं आता। हाँ, ऐसा नहीं है कि मैंने पढ़े नहीं है, जब मैं पढ़ाई कर रहा था, जब मैं प्रोफेशनल डिग्री लिया तब मैंने पढ़ा था, लेकिन अब मैं उसके टच में नहीं हूं। तो दोस्तों क्या होता है कि जब एम्प्लॉय नौकरी पर लगता है, जब वो जॉब ज्वाइन करता है, तो उसका नॉलेज का लेवल बिल्कुल अपडेट होता है।
लेकिन दोस्तों एक बार जब नौकरी लग गई, शादी हो गई, घर में परिवार हो गया जी, फिर कहाँ टाइम मिलता है बताओ? फिर तो जिम्मेदारी आ जाती है ना, छोटे छोटे हो जाते हैं, उनका ध्यान रखना पड़ता है। तो कोई आदमी अपनी नॉलेज अपडेट नहीं करता। और दोस्तों आज के इस एनवायरनमेंट में नॉलेज को अपडेट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप नॉलेज अपडेट नहीं करोगे तो आप पीछे रह जाओगे। तो एम्प्लॉयर क्या करता है, एम्प्लॉय को यह कहता है कि देखो एम्प्लॉय, तुम जब इस ऑर्गेनाइजेशन में आए थे तो तुम बहुत ज्यादा अपडेटेड थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है, तुम आजकल बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करते हो, नॉलेज अपडेट नहीं करते हो। कि मालिक कहां से करूं, इसके लिए पैसा लगता है, मुझे बुक्स मंगानी पड़ेंगी, मुझे सेमिनार अटेंड करने पड़ेंगे, बहुत सारी कॉन्फ्रेंस ज्वाइन करनी पड़ेगी। तो मालिक ने बोला कि टेंशन मत ले, मैं इसके लिए तेरे को रिसर्च और एकेडमिक अलाउंस दूंगा। रिसर्च अलाउंस बोलो या एकेडमिक अलाउंस बोलो, एक ही बात है। तो ये पैसा एम्प्लॉयर क्यों देता है एम्प्लॉय को? वो अपनी नॉलेज को अपडेट करे, अपनी एकेडमिक नॉलेज को बढ़ाए, रिसर्च करे, इसलिए देता है पैसा। अब मान लो मालिक ने तो पैसा दे दिया उसको, हर साल मालिक जो है उसको पंद्रह हजार रुपया दे रहा है रिसर्च और एकेडमिक अलाउंस, लेकिन भाई साहब ये जो एम्प्लॉय है ये जाता है यो यो हनी सिंह के प्रोग्राम में, पार्टी यो ही चालेंगी, दम हो तो बंद करा लो, पार्टी यो ही चालेंगी, वहां जाता है ये। बताओ इससे बढ़ेगी एकेडमिक नॉलेज, इससे नॉलेज बढ़ेगी? तो इसका मतलब आपने खर्चा तो किया भाई, लेकिन ये खर्चा एलिजिबल थोड़ी है, ये कहां ऑफिस के लिए थोड़ी किया आपने, ये तो आप अपने एंटरटेनमेंट के लिए इधर उधर घूम रहे हो। भाई साहब पूरे पंद्रह हजार टैक्सेबल होंगे। लेकिन मान लो दोस्तों जीएसटी पर कोई कॉन्फ्रेंस है, इनकम टैक्स पर कोई कॉन्फ्रेंस है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पर कोई कॉन्फ्रेंस है, और आप वहां पर खर्चा करते हो सपोज करो दस हजार, तो आपको एग्जम्पशन मिलेगी दस हजार की, और पांच हजार रुपया आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल। तो आपको ये वाला अलाउंस समझ में आया, रिसर्च और एकेडमिक अलाउंस समझ में आया आपको? Is it clear और not? Yes sir. The next is uniform allowance my dear friend. Uniform allowance, बहुत सारी जॉब ऐसी होती है दोस्तों, बहुत सारी जॉब ऐसी होती है जहां पर यूनिफॉर्म जरूरी होती है। जैसे पुलिस का जॉब है तो पुलिस के जॉब में यूनिफॉर्म होना बहुत जरूरी है, वरना कोई पुलिस मानेगा ही नहीं। आपका मतलब जो बॉडी है, शरीर है, बिल्कुल ऐसे है, बिल्कुल खत्म, लेकिन अगर आपने पुलिस का यूनिफॉर्म पहन लिया तो सामने वाला डरेगा नहीं डरेगा, अरे पुलिस है पुलिस। और दोस्तों अगर आप चाहे पुलिस हो लेकिन अगर आपके पास यूनिफॉर्म नहीं है तो कोई आपको सीरियसली नहीं लेगा। तो यूनिफॉर्म होना बहुत जरूरी है। जैसे आर्मी के अंदर यूनिफॉर्म होना बहुत जरूरी है, डॉक्टर्स का यूनिफॉर्म होता है दोस्तों। तो अगर आप कहीं जॉब करते हो और आपके ऑर्गेनाइजेशन में यूनिफॉर्म का कोड है कि यूनिफॉर्म पहनना जरूरी है, तो बहुत सारे एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को यूनिफॉर्म के लिए पैसा देते हैं। बहुत सारे एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉइज को यूनिफॉर्म के लिए पैसा देते हैं फिक्स, कि भाई जरा दो जोड़ी यूनिफॉर्म हर साल नया खरीद लिया करो, या यूनिफॉर्म अगर खरीद लिया है तो उसका मेंटेनेंस भी करना पड़ता है, उसको ड्राई क्लीन करवाना, उसको प्रेस करवाना भी पड़ता है, तो उसके लिए एम्प्लॉयर यूनिफॉर्म अलाउंस देता है, यूनिफॉर्म अलाउंस। अब आपको यूनिफॉर्म अलाउंस मिला मान लो पूरे साल भर में दस हजार का, कि भाई दो जोड़ी यूनिफॉर्म हर साल नई बनवा लो, लेकिन आप पुरानी से ही काम चला रहे कि नहीं नहीं मैं खर्च नहीं करूंगा, तो बताओ वो पूरा का पूरा दस हजार टैक्सेबल होगा नहीं होगा? या एक यूनिफॉर्म बनवा ली और एक जो है नहीं बनवाई कि पुरानी से काम चलाएंगे, तो जितने पैसे बचेंगे भाई साहब वो टैक्सेबल होंगे नहीं होंगे? तो ये वाली बात है दोस्तों। तो ये छह अलाउंस ऐसे हैं जिनमें केवल आपको नेम याद होना चाहिए, क्योंकि कितना मिला वो भी क्वेश्चन में होगा, कितना एक्सपेंडिचर हुआ वो भी क्वेश्चन में होगा। तो ये छह अलाउंस ऐसे हैं दोस्तों जहां पर आपको केवल नेम याद होना चाहिए, नेम। जल्दी से बोलो फटाफट से कौन कौन से हैं। पहला ट्रैवलिंग अलाउंस, दूसरा daily allowance, third conveyance allowance, fourth helper allowance, fifth हो गया रिसर्च और एकेडमिक अलाउंस, और भाई साहब सिक्स्थ हो गया यूनिफॉर्म अलाउंस। ये छह नाम आप याद कर लो, बाकी तो सारी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन होगी। बोलो भाई लोगों, बात समझ में आई या नहीं आई? हाँ सर, बात बहुत जोर से समझ में आई। तो अभी मैं बाकी के अलाउंस भी आप लोगों को पढ़ा देता हूं, उसके बाद हम लोग प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी यहां पर सॉल्व करेंगे। चलो बाकी के अलाउंस भी पढ़ लो, फिर मैं आपको एक प्रॉपर टाइम दूंगा जिसमें आपको ये सारा नोट कर लेना है कॉपी के अंदर। स्क्रीन को पॉज करके भी आप नोट कर सकते हो। चलो तो अब हम यहां पर डिस्कस करेंगे लिमिट बेस अलाउंस। अब आप ये जानना चाहोगे सर ये लिमिट बेस क्या मतलब है, लिमिट बेस। दोस्तों मैं अब आपको कुछ ऐसे अलाउंस के नेम बताऊंगा जहां पर इनकम टैक्स लॉ के अंदर लिमिट प्रेस्क्राइब्ड की गई है, और अगर आपको अलाउंस उस लिमिट के अंदर मिलेगा, अगर आपको दोस्तों अलाउंस मिलता है और वो अलाउंस अगर आपको लिमिट के अंदर मिलता है तो you can take exemption, you can take exemption, लेकिन एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा नहीं मिलेगी। तो सर इसका मतलब वो लिमिट हमको याद करनी पड़ेगी, बिल्कुल याद करनी पड़ेगी दोस्तों। अलाउंस का नाम भी याद रखना पड़ेगा और उसमें जो एग्जम्पशन की लिमिट है वो भी आपको याद रखनी पड़ेगी। पहले वाले अलाउंस में लिमिट नहीं थी, वहां तो एक्सपेंडिचर पर बेस एग्जम्पशन मिलती है। मैं फिर आपको एक बात बोल रहा हूं दोस्तों, मैं आपको अलाउंस नहीं पढ़ा रहा, क्योंकि अलाउंस जो भी मिलेगा that is always given in your question. मैं तो आपको अलाउंस पर मिलने वाली एग्जम्पशन पढ़ा रहा हूं।
तो ये वो अलाउंस है दोस्तों लिमिट बेस्ड, जिसमें आपको नेम भी याद होना चाहिए और उस अलाउंस के अंदर कितनी लिमिट लगी हुई है वो भी आपको याद होना चाहिए। तो इसमें सबसे पहला नाम निकल कर आता है children education allowance. Children education allowance, बच्चों की पढ़ाई के लिए। एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय से कहा, देख एम्प्लॉय तू तो नहीं पढ़ा, लेकिन ये जो तेरे छोटे छोटे बच्चे हैं चुन्नू मुन्नू, इनको जरूर पढ़ाइयो। कि मालिक कहां से पढ़ाऊं, तनख्वाह बहुत कम है, कि लिए ले चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस ले ले, ये पैसे पकड़। हर महीने मालिक अपने एम्प्लॉय को चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस देता है। दोस्तों आपको ऐसा लगता होगा कि सर इतने अलाउंस कोई एम्प्लॉयर देता है क्या? बिल्कुल देता है। जब हम किसी बड़ी कंपनी में जॉब करते हैं दोस्तों, तो दोस्तों हम लिमिट बेस जो अलाउंस है उसमें सबसे पहले चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस पढ़ रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस एक ऐसा अलाउंस है जिसमें एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के बच्चों को पढ़ने के लिए ये वाला अलाउंस देता है कि एम्प्लॉय तुम तो नहीं पढ़े लेकिन तुम अपने बच्चों को जरूर पढ़ाना, ठीक है। तो इसके लिए चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस दिया जाता है। अब कितना अलाउंस मिलेगा that is always given in your question, ये आपको पहले से क्वेश्चन में गिवन होगा। लेकिन दोस्तों यहां पर जब आप एग्जम्पशन लोगे तो एक्सपेंडिचर का कोई मतलब नहीं है, मतलब एक्सपेंडिचर से कोई लेना देना नहीं है। जो भी लॉ के अंदर लिमिट प्रेस्क्राइब्ड है उतने अमाउंट तक आप एग्जम्पशन ले सकते हो, balance amount will become taxable. जैसे यहां पर दोस्तों सौ रुपया पर मंथ पर चाइल्ड की लिमिट है, सौ रुपया पर मंथ पर चाइल्ड की लिमिट है, तो आप उतने अमाउंट की क्या ले सकते हो, एग्जम्पशन। और ये एग्जम्पशन जो आपको मिलेगी ये मैक्सिमम दो बच्चों के लिए मिलेगी। तो ये जो अलाउंस आप लिमिट बेस वाले पढ़ रहे हो उसके अंदर एक्सपेंडिचर का कोई मतलब नहीं है दोस्तों। एक्सपेंडिचर चाहे आप कम करो या एक्सपेंडिचर चाहे आप ज्यादा करो, doesn't matter my dear friend, you can take exemption up to the prescribed limit. जैसे दोस्तों यहां पर सौ रुपया पर मंथ और पर चाइल्ड की लिमिट प्रेस्क्राइब्ड है, पर मंथ और पर चाइल्ड। और मैं बता दूं भाई ये जितनी भी लिमिट है ना ये सब मैक्सिमम लिमिट है, मैक्सिमम मतलब आप इससे ज्यादा एग्जम्पशन नहीं ले सकते जो लिमिट लॉ में प्रेस्क्राइब्ड है। अब देखो यहां पर मिस्टेक कैसे होती है, बात को समझिएगा। मान लीजिए दोस्तों आपके क्वेश्चन में, आपके क्वेश्चन में चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस है eighty rupees per month per child. Question में लिखा हुआ है कि एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय के बच्चों को पढ़ाने के लिए अस्सी रुपया महीना, eighty rupees per month per child दिया। और मान लो जी उस एम्प्लॉय के तीन चिल्ड्रन हैं, तो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के तीनों चिल्ड्रन के लिए पैसा दे रहे हैं, क्योंकि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को कुछ भी दे सकता है, दो बच्चों के लिए, चार बच्चों के लिए, दस बच्चों के लिए दे सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आप यहां पर एग्जम्पशन कैसे क्लेम करोगे, बात को ध्यान से समझिएगा। सपोज करो दोस्तों आप पूरे ट्वेल्व मंथ्स यहां पर जॉब कर रहे हो, पूरे बारह महीने काम कर रहे हो, तो आप लिखोगे चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, कितना लिखोगे? Eighty into three into twelve. बताओ भाई कितना आएगा eighty into three into twelve, eighty into three into twelve, तो ये हमारा निकल कर आएगा टू डबल एट जीरो। दोस्तों हम यहां पर बताओ एग्जम्पशन क्या लेंगे, that is very very important. अब यहां पर बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाती है दोस्तों, आपको लगता है कि सौ रुपया पर मंथ एग्जम्पशन लेना तो हमारा अधिकार है, इतना तो हमको मिलेगा ही मिलेगा। दोस्तों ऐसा नहीं है। ये जो लिमिट लॉ में है ना भाई, ये प्रेस्क्राइब्ड है, ये फिक्स है, ये मैक्सिमम टू मैक्सिमम है। तो आपको जब अलाउंस ही एटी रुपीज मिला है तो आप सौ रुपया का एग्जम्पशन कैसे ले लोगे? आप एग्जम्पशन एटी ही ले सकते हो, क्योंकि सौ रुपया तो मैक्सिमम है। तो जब आपको अलाउंस एटी रुपीज मिला है तो you can take exemption up to rupees eighty only. तो आपको मिलेगी eighty into two into twelve, तो यहां पर आपको एग्जम्पशन मिलेगी वन नाइन टू जीरो। तो अगर आप एग्जम्पशन टू फोर डबल जीरो लेने जा रहे थे तो वो रॉन्ग था, वो रॉन्ग था दोस्तों। ऐसे जिद करके मत बैठ जाना कि सौ रुपया एग्जम्पशन तो मैं लेकर रहूंगा, कैसे ले लेगा? हाँ, अगर अलाउंस आपको वन फिफ्टी मिल रहा होता एक बच्चे का, तो आप सौ रुपए ले लो, माइनस कर लो सौ रुपए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको एक बच्चे का सौ रुपए भी मिल रहा है तो भी आप सौ रुपए की एग्जम्पशन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको अलाउंस एटी रुपीज ही मिल रहा है तो भाई साहब आप एग्जम्पशन एटी रुपीज ही लोगे, आप ज्यादा कैसे ले लोगे? ज्यादा नहीं ले सकते आप। तो ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस जब भी क्वेश्चन में आएगा, you can take exemption only up to this limit सौ रुपया पर मंथ। इससे ज्यादा दोस्तों आपको एग्जम्पशन नहीं मिलेगा। ये जो सौ रुपया पर मंथ है ना, that is the maximum limit my dear friend, maximum limit. और आप यहां पर जो एग्जम्पशन लोगे वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो बच्चों के लिए ले सकते हो, दो बच्चों से ज्यादा के लिए आप एग्जम्पशन नहीं ले सकते। तो अगर वन नाइन टू जीरो का एग्जम्पशन मिलेगा तो जो बैलेंस अमाउंट है वो हमारा नाइन सिक्सटी यहां पर टैक्सेबल हो जाएगा, राइट। चलिए सेकंड पर आते हैं। सेकंड का नाम है हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंस।
दोस्तों जब बच्चे पढ़ाई करते हैं तो उनको हॉस्टल में भी रुकना पड़ता है, हॉस्टल में भी रहना पड़ता है। तो जब एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के बच्चों को हॉस्टल में रुकने के लिए पैसा देगा, हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंस देगा, और बड़ी बड़ी कंपनीज में होता है दोस्तों, जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो अपने एम्प्लॉइज को इस तरह के अलाउंस देती हैं। तो यहां पर भी दोस्तों लिमिट फिक्स है। देखो आपको एग्जामिनर यहां पर बहुत बड़ी मिस्टेक कराएगा, वो पता है क्या करेगा, जितना अलाउंस मिला है वो भी देगा और साथ में खर्चा भी बताएगा कि भाई दो हजार रुपए खर्च हो गए, भाई दो हजार खर्च हुए ना हुए उससे क्या फर्क पड़ रहा है, खर्चा कम हो ज्यादा हो डजंट मैटर। आपको एग्जम्पशन जो मिलेगी वो लिमिट पर बेस्ड मिलेगी। अगर आपको क्वेश्चन में एक्सपेंडिचर दिया गया है भाई तो उस पर ध्यान मत दो, doesn't matter, doesn't matter my dear friend. तो दूसरा जो अलाउंस हम लोग यहां पर पढ़ने जा रहे हैं that is called hostel expenditure allowance. तो जब जब आपके क्वेश्चन में हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंस गिवन होगा दोस्तों, तो आप वहां पर जो एग्जम्पशन ले पाओगे that is 300 per month per child. एक बच्चे के लिए एक महीने का 300 रुपया का एग्जम्पशन आप ज्यादा से ज्यादा ले सकते हो। मैक्सिमम एग्जम्पशन आपको 300 रुपया मिलेगा और ये एग्जम्पशन आप ज्यादा से ज्यादा दो बच्चों के लिए ले सकते हो, दो बच्चों के लिए। अच्छा मुझे एक बात बताओ दोस्तों, मुझे एक बात बताओ, अगर सपोज करो आपको हॉस्टल वाला जो अलाउंस है वो ढाई सौ रुपया पर मंथ मिलता है एक बच्चे के लिए, पर मंथ पर चाइल्ड, तो क्या आप एग्जम्पशन यहां पर 300 ले लोगे? नहीं ले सकते। वही पहले वाली बात। हाँ, अगर आपको 350 मिलता है, अगर 250 मिलेगा तो भाई साहब 250 ही लोगे। हाँ, अगर आपको 350 मिलता है तो you can claim exemption 300, क्योंकि ये सारी की सारी जो लिमिट है भाई साहब ये मैक्सिमम लिमिट है। तो हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंस अगर आपको क्वेश्चन में गिवन है तो you can take exemption 300 per month per child, लेकिन मैक्सिमम कितने बच्चों के लिए? दो बच्चों के लिए। हम दो हमारे दो, दो बच्चों से ज्यादा के लिए अगर मिला है तो आपको एग्जम्पशन नहीं मिलेगी। अलाउंस तो कितने भी बच्चों के लिए मिल सकता है, बट जब आप एग्जम्पशन माइनस करोगे तो as per income tax law you can not take exemption for more than two children. इसके बाद नेक्स्ट आता है दोस्तों ट्रांसपोर्ट अलाउंस। अब आपके माइंड में ये जरूर आ रहा होगा कि सर आपने पहले जो हमको पढ़ाए थे, एक तो ट्रैवलिंग वाला पढ़ाया था और एक कन्वेंस पढ़ाया था, ये भी वैसा ही है क्या? ना जी ना, इसका पर्पस बिल्कुल अलग है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस का पर्पस बिल्कुल अलग है, इसको ट्रैवलिंग और कन्वेंस के साथ इंक्लूड मत कर लेना।
जब ट्रैवलिंग और कन्वेंस अलाउंस मिलेगा तो वो एक्सपेंडिचर पर बेस्ड है। वो किस पर बेस्ड होता है? एक्सपेंडिचर पर बेस्ड होता है। लेकिन दोस्तों जब हम ट्रांसपोर्ट अलाउंस की बात करते हैं, ट्रांसपोर्ट अलाउंस की, तो ये वाला जो अलाउंस होता है ये ऑफिस से घर और घर से वापस ऑफिस आने जाने के लिए दिया जाता है। एक एम्प्लॉय ऑफिस से घर जाएगा और घर से ऑफिस जाएगा, इसके लिए जो अलाउंस मिलेगा that is called transport allowance. और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपको क्वेश्चन में गिवन होता है, यहां पर भी इनकम टैक्स के अंदर एग्जम्पशन की लिमिट प्रेस्क्राइब्ड है। लेकिन एक बात बहुत ध्यान से सुन लेना दोस्तों, यहां जो एग्जम्पशन मिलेगी that is only for blind, deaf, dumb, handicapped employee. कोई भी ऐसा एम्प्लॉय भाई जो हैंडीकैप्ड है, डम्प है, डीफ है, ऐसे एम्प्लॉइज के लिए ही एग्जम्पशन है। अगर आपको ये कोई प्रॉब्लम नहीं है तो भाई साहब एग्जम्पशन इज नॉट गिवन. जितना ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिला है, जितना ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिला है, it will become fully fully taxable. वो अमाउंट फुल्ली फुल्ली क्या हो जाएगा? टैक्सेबल हो जाएगा दोस्तों। वो अमाउंट फुल्ली फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस में एग्जम्पशन जो मिलती है वो मिलती है thirty two hundred per month, fix limit है, इससे ज्यादा नहीं मिलती। लेकिन याद रखिएगा दोस्तों, ये एग्जम्पशन हर एम्प्लॉय के लिए नहीं है। ये जो एग्जम्पशन है that is only given for blind, deaf, dumb और डिसेबल्ड एम्प्लॉयज। अगर आपको ये प्रॉब्लम्स नहीं है, जैसे सपोज करो हमें चार हजार रुपया महीना ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है और हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है और हमने ट्वेल्व मंथ्स जॉब किया तो हमें अड़तालीस हजार मिलेगा, लेकिन ये पूरा फोर्टी एट थाउजेंड टैक्सेबल होगा। लेकिन दोस्तों अगर हम जो है पर्टिकुलरली डिसेबल्ड हैं या कुछ इस तरह की कैटेगरी में फॉल करते हैं तो ध्यान रखना, आप यहां पर जब एग्जम्पशन क्लेम करोगे ना तो माइनस करेंगे एग्जम्पशन, और एग्जम्पशन कितनी मिलेगी? Thirty two hundred into twelve, thirty two hundred into twelve, इतनी आपको एग्जम्पशन मिलेगी। तो अगर मैं thirty two hundred into twelve करूं तो हमें एग्जम्पशन मिलेगी थर्टी एट फोर हंड्रेड की। बैलेंस अमाउंट हमारा क्या हो जाएगा? टैक्सेबल, नौ हजार छह सौ, ये हमारा टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है। हाँ, अगर हमें ट्रांसपोर्ट अलाउंस मान लो तीन हजार रुपए महीने मिल रहा है तो हम फिर पूरे तीन हजार की ही एग्जम्पशन ले लेंगे, क्योंकि मैक्सिमम लिमिट बत्तीस सौ है। लेकिन ये बहुत ज्यादा ध्यान रखने की बात है कि this exemption is only given to the employees who is handicapped, जिनको प्रॉब्लम है, डम्प है, डीफ है, ब्लाइंड है, ऐसे एम्प्लॉइज को एग्जम्पशन, बाकी सबके लिए फुल्ली टैक्सेबल। समझ में आया ट्रांसपोर्ट अलाउंस? तो अभी तक मैंने कौन कौन से पढ़ाए देखो भाई, एक तो मैंने पढ़ाया चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, सौ रुपए पर मंथ पर चाइल्ड, याद रखना मैक्सिमम फॉर टू चिल्ड्रन। एक मैंने पढ़ाया hostel expenditure allowance, three hundred per month per child, maximum for two children. एक मैंने पढ़ाया ट्रांसपोर्ट अलाउंस, जो घर से ऑफिस और ऑफिस से घर आने जाने के लिए मिलता है, इसको ट्रैवलिंग और कन्वेंस के साथ कनेक्ट मत कर देना। लेकिन यहां पर एग्जम्पशन ब्लाइंड और हैंडीकैप्ड एम्प्लॉइज के लिए है। और दोस्तों यहां पर जो मैक्सिमम लिमिट प्रेस्क्राइब्ड है that is thirty two hundred per month, बत्तीस सौ रुपया महीना का आपको क्या मिलेगा एग्जम्पशन। इससे ज्यादा अगर मिलता है तो the balance amount is taxable. अच्छा मुझे बताओ दोस्तों, चार हजार रुपए महीने मिलता है और हमने थर्टी फाइव हंड्रेड पर मंथ खर्चा कर दिया, ऐसा क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो क्या दोस्तों मैं थर्टी फाइव हंड्रेड माइनस कर लूं? नो, आप थर्टी फाइव हंड्रेड माइनस नहीं कर सकते, क्योंकि दोस्तों this is not expenditure based, this is limit based. Examiner गलत कराने के लिए बार बार ऐसा करेगा भाई, बार बार ऐसा करेगा। वो क्या प्रॉब्लम करेगा कि आपको चला चलाकर खर्चे देगा। लेकिन आप लोग यहां पर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना माय डियर फ्रेंड, बिल्कुल भी नहीं होना। आपको लिमिट माइनस करनी है, लिमिट। खर्चा पैंतीस सौ हो, तीन हजार हो, जीरो हो, डजेंट मैटर, आपको एग्जम्पशन लिमिट पर बेस लेनी है, लिमिट पर। चलो नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाते हैं my dear friends, next point पर आ जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो हमें दे रखा है that is called special allowance given to transport employees. ये भाई साहब एक स्पेशल अलाउंस है, स्पेशल, जो कि केवल और केवल ट्रांसपोर्ट एम्प्लॉइज को दिया जाता है। मतलब ऐसे एम्प्लॉय जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम के अंदर जॉब करते हैं उनको दिया जाता है, हर किसी को नहीं दिया जाता। ये ये एक स्पेशल अलाउंस है which is given to transport employees. जैसे ट्रक ड्राइवर्स वगैरह हो गए उनको दिया जाता है, क्योंकि उनको एक बहुत लंबे लंबे टूर करने पड़ते हैं दोस्तों। तो जब उनको बहुत लंबे लंबे टूर करने पड़ते हैं तो रास्ते में बहुत सारे खर्चे होते हैं। तो ट्रांसपोर्ट सिस्टम में जो नौकरी करने वाले लोग हैं, जैसे ट्रक में काम करने वाले ड्राइवर्स वगैरह हो गए, उनको मिलता है। तो आपके सामने जब क्वेश्चन आएगा तो पहले से ये लाइन फिक्स होगी कि मिस्टर सिद्धू ट्रक ड्राइवर, तो आप समझ जाना मिस्टर सिद्धू ट्रक ड्राइवर का क्या मतलब है। मिस्टर सिद्धू ट्रक ड्राइवर अगर वहां पर लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब समझ जाना कि यहां पर कोई ना कोई स्पेशल अलाउंस मिलेगा ट्रांसपोर्ट एम्प्लॉइज को, कोई ना कोई स्पेशल यहां पर अलाउंस दिया जाएगा ट्रांसपोर्ट एम्प्लॉइज को। तो आप तुरंत समझ जाना डियर माय डियर फ्रेंड इस बात को बहुत अच्छे से। अच्छा दोस्तों, ये जो अलाउंस होता है ये केवल ट्रांसपोर्ट एम्प्लॉइज को दिया जाता है। जितना मिलेगा that is given in your question, कितना मिला है that is given in your question. आपको तो एग्जम्पशन निकालनी है। एग्जम्पशन सपोज करो हमको ये स्पेशल अलाउंस पंद्रह हजार रुपए महीने मिलता है, ऐसा हमारे क्वेश्चन में लिखा है फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ। तो जरा मुझे बताओ, अगर हम ट्वेल्व मंथ्स नौकरी किए हैं तो पंद्रह हजार इंटू ट्वेल्व करोगे तो भाई ये अमाउंट निकल कर आता है हमारा वन लैख एटी थाउजेंड, एक लाख अस्सी हजार। हम इसमें से माइनस करेंगे एग्जम्पशन, ये जो वन लाख एटी थाउजेंड का हमें स्पेशल अलाउंस मिला है इसमें से हम एग्जम्पशन माइनस करेंगे। अच्छा, खर्चा आप कम करो ज्यादा करो डजेंट मैटर, एग्जामिनर अगर आपको एक्सपेंडिचर दे भी रहा है भाई उस पर ध्यान मत देना। और यहां एग्जम्पशन मिलेगी सेवेंटी परसेंट ऑफ सच अलाउंस। ये जो अलाउंस है इसका सेवेंटी परसेंट निकालो और दस हजार रुपए महीने लॉ के अंदर फिक्स है, whichever is lower, whichever is lower. तो देखो भाई एक लाख अस्सी हजार हमें मिला है, सबसे पहले हम इसका सेवेंटी परसेंट करेंगे, इसका सेवेंटी परसेंट आता है हमारा one lakh twenty six thousand, right, और दस हजार रुपये महीने का, तो दस हजार इंटू ट्वेल्व कर लो, मतलब वन ट्वेंटी हो गया। इन दोनों में से जो लोअर होगा, तो बताओ जी लोअर कौन सा है, वन ट्वेंटी है लोअर, तो सिक्सटी थाउजेंड बिकम्स टैक्सेबल, साठ हजार रुपये हमारा यहां पर टैक्सेबल हो जाएगा। तो ये एक स्पेशल अलाउंस है जो ट्रांसपोर्ट एम्प्लॉइज को दिया जाता है। जितना अलाउंस होगा उसका सेवेंटी परसेंट ले लो, जितना अलाउंस होगा उसका सेवेंटी परसेंट ले लो, और दस हजार रुपया महीना और टेन थाउजेंड रुपीज पर मंथ ले लो, विच एवर इज लोअर, जो भी दोनों में से कम हो उतने अमाउंट की आपको क्या मिल जाएगी, एग्जम्पशन मिल जाएगी, और बैलेंस अमाउंट इज टैक्सेबल। बोलो भाई बात समझ में आई या नहीं आई? तो खर्चा कम हो ज्यादा हो डजेंट मैटर, एक्सपेंडिचर दिया जाएगा भाई क्वेश्चन में, लेकिन उसके ऊपर ध्यान मत देना।
Is it clear और not? Yes sir, it is clear. तो ये दस हजार रुपया महीना लॉ में फिक्स है भाई, मेरे से मत पूछना दस हजार कहां से आया, ये सारी लिमिट लॉ में फिक्स है, हम कुछ नहीं कर सकते। ये कभी मत पूछना सर यहां दस हजार ही क्यों आया, यहां पर थर्टी टू हंड्रेड क्यों आया, यहां पर थ्री हंड्रेड क्यों आया। ये तो लॉ मेकर ने भाई साहब लिमिट फिक्स कर रखी है, इस पर आप और हम कुछ नहीं कर सकते। ये पहले से कानून के अंदर, लॉ के अंदर फिक्स है। इसके बाद फिफ्थ नंबर पर आता है अंडरग्राउंड अलाउंस। आप टेंशन मत लो दोस्तों, अभी की अभी हम क्लास में याद करेंगे ये सारे। आप ये मत सोचो कि अरे याद कैसे होंगे, बिल्कुल होंगे डियर, बिल्कुल होंगे। अब आप कहोगे सर ये अंडरग्राउंड अलाउंस का क्या मतलब है, ये क्या होता है अंडरग्राउंड अलाउंस? कई स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर किसी की अगर बेसमेंट में जॉब लगी हुई है तो उसको अंडरग्राउंड अलाउंस मिलेगा। मैंने कहा फालतू बात मत करा, बेसमेंट में थोड़ी मिलता है ये। अरे अंडरग्राउंड अलाउंस का मतलब बेसमेंट से नहीं है। बहुत सारी जॉब ऐसी होती है भाई जो अननेचुरल क्लाइमेट में आपको करनी पड़ती है। जैसे for example coal mines, coal mines, बहुत सारे लोग ऐसे हैं भाई जो कोल माइंस के अंदर नौकरी करते हैं। अब कोल माइंस कोई ऐसी जगह तो होगी नहीं, वो तो जमीन के नीचे जाकर आपको काम करना पड़ेगा। आप लोगों ने कभी डिस्कवरी चैनल पर या वहां पर देखा भी होगा कि वहां पर उनके एक हेलमेट सा लगा हुआ होता है, उसके ऊपर एक टॉर्च लगी हुई होती है। तो वो लोग कितने अननेचुरल क्लाइमेट में काम करते हैं, बताओ कितना बड़ा रिस्क होता है, ऑक्सीजन लेवल कितना कम हो जाता है वहां पर। तो ऐसे एम्प्लॉइज जो अंडरग्राउंड अलाउंस लेते हैं, जैसे कॉल माइंस में काम करने वाले एम्प्लॉइज, तो उनका जो मालिक होता है, उनका जो एम्प्लॉयर होता है, वो उनको अंडरग्राउंड अलाउंस देता है। ठीक है, अब सपोज करो भाई अंडरग्राउंड अलाउंस आपको अलग से एक हजार रुपए महीने मिलता है, बारह हजार, तो बताओ भाई एग्जम्पशन कितनी लोगे? आठ सौ के हिसाब से लोगे तो आठ सौ इंटू ट्वेल्व मतलब नाइन सिक्स डबल जीरो, तो दो हजार चार सौ रुपया हमारा क्या हो जाएगा, टैक्सेबल। और अगर अंडरग्राउंड अलाउंस हमको पांच सौ महीने का मिलेगा तो पांच सौ का ही एग्जम्पशन मिलेगा। फिर ये थोड़ी है मैं आठ सौ तो लेकर रहूंगा, कैसे ले लेगा? तो अंडरग्राउंड जो अलाउंस होता है भाई, इसके अंदर एग्जम्पशन की लिमिट लॉ में प्रेस्क्राइब्ड है एट हंड्रेड पर मंथ। ज्यादा से ज्यादा आठ सौ रुपया महीने की आप एग्जम्पशन यहां पर क्लेम कर सकते हो। Is it clear और नॉट? हाँ सर बिल्कुल बात समझ में आ गई, बहुत जोर से आ गई। फिर होता है ट्राइबल एरिया अलाउंस। अब ये ट्राइबल एरिया अलाउंस क्या होता है? आदिवासी क्षेत्र।
दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी नौकरी, जिनकी ड्यूटी आदिवासी क्षेत्र में होती है, ट्राइबल एरियाज में। और ट्राइबल का मतलब है रिमोट एरियाज, दूर दराज के क्षेत्र भी होते हैं ट्राइबल एरियाज। अब आपको ऐसे याद नहीं करना, कई जगह बुक में तो ट्राइबल एरिया की लिस्ट दी हुई है, भाई ये ये हमारे देश में ट्राइबल एरियाज हैं, इतना आपको याद नहीं करना, ठीक है। एग्जाम में इतना डिटेल्ड में या इतना ज्यादा डेप्थ में नहीं पूछेगा। ट्राइबल एरिया अलाउंस है तो आप इतना सा याद कर लो, आदिवासी क्षेत्र। अब किसी की मान लो आदिवासी क्षेत्र में ड्यूटी लग गया, उसका जॉब लग गया ट्राइबल एरिया में, बताओ कितना रिस्की होता है। उसने मालिक को कहा, मालिक मैं वहां नौकरी नहीं करूंगा, मुझे रात को डांस की आवाजें आती हैं, आदिवासी लोग डांस करते हैं, हुआ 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 करके झिंगा लाला झिंगा लाला, और मैं अगर कल को मेरे को मान लो पकड़ के ले गए, मेरी बलि चढ़ा दी, तो मैं जॉब नहीं करूंगा ट्राइबल एरिया में। तो मालिक ने कहा मैं तेरे को दो हजार रुपए महीने ट्राइबल एरिया अलाउंस दूंगा, बोल अब करेगा या नहीं करेगा? कि हाँ जी अब कर लूंगा मैं। तो ट्राइबल एरिया अलाउंस मिलता है भाई, क्योंकि आप ऐसी जगह पर नौकरी कर रहे हो जो एक तरह से मतलब देखा जाए तो वहां सारी फैसिलिटी थोड़ी है। तो मालिक उसको कॉम्पनसेट करने के लिए, एम्प्लॉयर उसको कॉम्पनसेट करने के लिए एक ट्राइबल एरिया अलाउंस देता है। अब मान लो दोस्तों वो ट्राइबल एरिया अलाउंस दो हजार रुपए महीने मिला, तो इसका मतलब आपको चौबीस हजार मिले, तो you can take exemption only two hundred, मतलब चौबीस सौ। तो एक तरह से जो ट्वेंटी वन सिक्स हंड्रेड होगा balance amount, it will become taxable. इक्कीस हजार छह सौ रुपया आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। बोलो भाई लोगों, समझ में आया क्या आप लोगों को? हाँ सर बात समझ में आ गई। एक होता है hill border remote area allowance, hill border remote area allowance. ये भाई साहब हमारे देश में जो आर्मी के लोग होते हैं, हमारे देश के जो सैनिक होते हैं, उनको मिलता है। दोस्तों आज अगर हम अपने घरों में महफूज हैं तो किसके पीछे? उन आर्मी के लोगों के पीछे जो हमारे देश की सरहदों की रक्षा करते हैं। वो हमारे देश की आन बान और शान है दोस्तों। और आपको पता है वो कैसे कैसे क्लाइमेट में नौकरी करते हैं, हिल एरियाज पर, पहाड़ी क्षेत्र जहां पर आप और हम जैसे लोगों की हवा निकल जाए एक बार तो हिल एरियाज में उनका नौकरी होता है। बॉर्डर पर संदेशे आते हैं, बॉर्डर बॉर्डर पर कितना खतरा होता है, आतंकवादियों का हमेशा डर का साया होता है। रिमोट एरियाज में उनकी नौकरी होती है। तो हमारे देश के जवानों को इस तरह का एक स्पेशल अलाउंस दिया जाता है जब उनकी duty, it is not ground duty, it is hill area, remote area, border area, उनको एक स्पेशल अलाउंस वहां पर मिलता है। अब जितना मिलता है that is given in your question. बात यह है मुद्दे की कि एग्जम्पशन कितना मिलेगा, एग्जम्पशन कितना मिलेगा दोस्तों, यह बात समझने की है कि हम वहां पर एग्जम्पशन कितना ले पाएंगे। तो मैं आपको बता दूं भाई, एग्जम्पशन जो मिलता है उसमें मिनिमम क्राइटेरिया है दो सौ रुपया महीना।
और मैक्सिमम क्राइटेरिया है सात हजार रुपया महीना, सेवन थाउजेंड पर मंथ। अब दोस्तों अगर आप कभी बुक देखोगे या कहीं आपने मान लो स्टडी मैट देख लिया, तो हिल बॉर्डर और रिमोट एरिया में अलग अलग लिमिट दी हुई है कि भाई अगर इतने फिट की ऊंचाई पर ड्यूटी है तो दो सौ रुपया महीना, इतने फुट पर है तो पांच सौ, किसी पर आठ सौ, किसी पर पंद्रह सौ। दोस्तों इतना हम याद नहीं कर सकते और इसका रिक्वायरमेंट भी नहीं है। पूरा हिस्ट्री उठाकर देख लो, ऐसे कोई एग्जामिनर क्वेश्चन नहीं बनाता। तो मैंने सोचा भाई देखो छोड़ना तो गलत है, लेकिन कम से कम एक मिनिमम क्राइटेरिया और एक मैक्सिमम क्राइटेरिया याद कर लो। अब अगर मान लो किसी का ड्यूटी बहुत नीचे के लेवल पर लगा है, क्योंकि दोस्तों जितना ज्यादा हाइट पर ड्यूटी लगेगा उतना ज्यादा रिस्क बढ़ जाता है, उतना ही ऑक्सीजन लेवल वहां पर कम हो जाता है। तो अगर मान लीजिए किसी सैनिक की, किसी सोल्जर की, किसी आर्मी के जवान की ड्यूटी एक नॉर्मल लेवल पर लगी है तो मिनिमम एग्जम्पशन दो सौ रुपया महीना है, दो सौ रुपया महीना। और अगर मान लो सियाचिन, सियाचिन बहुत ऊपर है डियर, बहुत ऊपर है सियाचिन एरिया, मतलब वहां पर माइनस फोर्टी डिग्री टेम्परेचर होता है, माइनस फोर्टी। अरे जीरो डिग्री पर तो बर्फ जम जाती है। हमारे देश के जवान माइनस फोर्टी, माइनस फिफ्टी पर वहां तैनात होते हैं। सोचो हम कैसे रह सकते हैं वहां पर। और वहां पर जब सियाचिन इलाके में जो सबसे ऊपर हाइट है, वहां पर दोस्तों सेना के जवानों को स्पेशल तरह के कपड़े और उनके जो एक एक बूट होता है ना, उनका जो जूते होते हैं, शूज, वो भी बड़े स्पेशल होते हैं। मैंने एक देखा था कवरेज, डॉक्यूमेंट्री देखी थी, दो लाख रुपया एक जूते का खर्चा होता है, ऐसे स्पेशल उनको चीजें मिलती है क्योंकि वो क्लाइमेट ही ऐसा है। तो अगर इतनी ज्यादा हाइट पर आपकी ड्यूटी है, जैसे सियाचिन एरिया है, तो you can claim exemption seven thousand per month, सात हजार रुपया महीना यू कैन टेक एग्जम्पशन। अब अगर आपको मान लो अलाउंस दस हजार रुपया महीना मिल रहा है extra because you are doing your job on Siachen area, मैं तो कहता हूं पचास हजार मिलना चाहिए। भाई साहब वहां इंसान का पता नहीं है। चलो एग्जाम्पल लेते हैं, दस हजार रुपया महीना मिला तो दस हजार में से you can claim exemption only seven thousand. तो ये जो तीन हजार रुपया बच गया, तीन हजार रुपया जो बच गया, दैट विल बिकम टैक्सेबल। तो बारह महीने को तीन हजार से मल्टीप्लाई करो, thirty six thousand will become taxable. तो भाई साहब ये वो अलाउंस हैं जिनमें आपको नाम भी याद रखने पड़ेंगे और आपको लिमिट भी याद रखनी पड़ेगी। फटाफट से एक बार रिवाइज करते हैं। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस सौ रुपया per month per child, maximum दो बच्चों के लिए। Hostel expenditure allowance three hundred per month per child, maximum दो बच्चों के लिए। ट्रांसपोर्ट अलाउंस केवल हैंडीकैप्ड एम्प्लॉय को एग्जम्पशन मिलेगी thirty two hundred per month. Special allowance जो ट्रांसपोर्ट एम्प्लॉय को दिया जाता है, जितना अलाउंस मिलेगा, जितना अलाउंस मिलेगा उसका सेवेंटी परसेंट और दस हजार रुपया महीना, फिक्स लिमिट है, which ever is lower.
अंडरग्राउंड अलाउंस आठ सौ रुपया महीने का एग्जम्पशन है। ट्राइबल एरिया अलाउंस दो सौ रुपया पर मंथ का एग्जम्पशन है। हिल बॉर्डर और remote area allowance, hill border और रिमोट एरिया अलाउंस 200 पर मंथ का एग्जम्पशन है ग्राउंड ड्यूटीज पर। लेकिन अगर हाईएस्ट पीक पर आपका ड्यूटी लगा है तो सात हजार रुपया महीना है। बाकी बहुत सारी लिमिट्स दे रखी है, but it is totally irrelevant. फिर भी आपका मन करे तो भाई आप पढ़ लेना, बाकी मैं तो आपको सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि पढ़ने के लिए बहुत कुछ है दोस्तों, बहुत कुछ है। तो अभी मैं आप लोगों को अलाउंस पढ़ा रहा था। अलाउंस में एक फुल्ली टैक्सेबल अलाउंस होते हैं, एक पार्टली टैक्सेबल होते हैं और एक फुल्ली एग्जेम्प्ट होते हैं। सबसे पहले हम पार्टली टैक्सेबल पढ़ रहे हैं। पार्टली में एक एक्सपेंसेस बेस होते हैं, एक लिमिट बेस होते हैं। तो आप इसको पॉज करके नोट कर लो, पॉज कर लीजिएगा इसको। एक्सपेंसेस बेस में travelling, daily, conveyance, helper, research, academic, uniform. Limit base में होते हैं चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस सौ रुपया per month per child, hostel three hundred per month per child, transport allowance, transport allowance होता है थर्टी टू हंड्रेड पर मंथ केवल हैंडीकैप्ड के लिए। स्पेशल अलाउंस ट्रांसपोर्ट एम्प्लॉयज को दस हजार रुपया महीना, अंडरग्राउंड अलाउंस आठ सौ रुपया महीना, ट्राइबल एरिया अलाउंस दो सौ रुपया महीना। हिल बॉर्डर और रिमोट एरिया अलाउंस होता है दो सौ रुपया से लेकर सात हजार तक का लिमिट है। अब दोस्तों यहां पर मैंने एक नोट दिया है, ये देखो ये नोट क्या है, याद करो दोस्तों, याद करो, मैं आप लोगों को जब बेसिक कॉन्सेप्ट वाला चैप्टर पढ़ाया था तो मैंने वहां पर एक ऑप्शनल स्कीम दी थी टैक्स लगाने की। वैसे तो स्लैब रेट होता है भाई ढाई लाख तक जीरो, फिर टू फिफ्टी से पांच लाख तक जो है बेसिकली पांच परसेंट, पांच लाख से दस लाख तक ट्वेंटी परसेंट, दस लाख से ऊपर जाने पर थर्टी परसेंट बताया था आप लोगों को। लेकिन गवर्नमेंट ने एक नया टैक्सेशन स्कीम लॉन्च किया है, दैट इज ऑप्शनल स्कीम. तो अगर आप चाहो तो वो जो न्यू स्लैब रेट है वो भी लगा सकते हो, और वो न्यू स्लैब रेट, वो जो न्यू ऑप्शन है वो 115 BAC में आपको दिया गया, 115 BAC में वो आपको दिया गया है। तो दोस्तों अगर आपने वो वाली स्कीम लगाई, अच्छा उसके अंदर टैक्स का रेट कम है, वहां पर टैक्स का रेट बहुत कम है दोस्तों, है ना। तो अगर आप वो 115 BAC, एक बार बेसिक कॉन्सेप्ट वाला चैप्टर उठाकर देखना, अगर आप वो वाला ऑप्शन क्लेम करते हो तो मैंने कहा था ना कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो दोस्तों अगर आप सेक्शन 115 BAC को लगाओगे तो आपको कुछ बेनिफिट्स छोड़ने पड़ेंगे। तो अगर आपने सेक्शन 115 BAC में जो रेट्स दी गई हैं, जो कि एक तरह से कम वाली रेट्स हैं, मैंने आपको लिखवाई है वो बेसिक वाले चैप्टर में, तो आपको यहां पर जो ट्रेवलिंग वाला अलाउंस है, डेली अलाउंस है और कन्वेंस अलाउंस है।
इनका ही एग्जम्पशन मिलेगा, बाकी एग्जम्पशन आपको नहीं मिलेगा। ट्रैवलिंग वाला, डेली वाला और कन्वेंस वाला, ये तीन एग्जम्पशन ही आप ले पाओगे, बाकी जो भी अलाउंस है भाई वहां आप एग्जम्पशन नहीं ले पाओगे। तो एक तरह से दोस्तों गवर्नमेंट अगर टैक्सी रेट कम करती है तो आपकी एग्जम्पशन बहुत सारी विड्रॉ कर ली। तो ऐसा मैं बीच बीच में कई बार बताऊंगा कि देखो अगर आप सेक्शन 115 BAC लगाते हो, ऑप्शनल स्कीम अगर आप लेते हो टैक्सेशन की जो लोअर रेट वाली स्कीम है, तो आपको एग्जम्पशन बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। अलाउंस में जो आप एग्जम्पशन बेनिफिट पढ़ रहे हो वो आपको नहीं मिलेंगे। That is available in respect of travelling, daily and conveyance allowance only. बाकी के लिए आपको बेनिफिट नहीं दिया जाएगा। तो ये बात आपको याद रखनी है। इसके बाद दोस्तों हमारा एक हाउस रेंट अलाउंस बचा है, हाउस रेंट अलाउंस, इसके इसको हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। मैं आपको इसका एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा देता हूं। देखो इसका एक क्वेश्चन है प्रैक्टिस के लिए, वो मैं आप लोगों को यहां पर <clears throat> करवा देता हूं। ये हमारा Question Bank है, जो Question Bank मैं अपने ऐप के ऊपर भी अपलोड कर दूंगा, वहां से आपको ये मिल जाएगा freely, you can download it. ये चैप्टर वाइज मैंने नए क्वेश्चंस आप लोगों को बनाकर दिए हैं सैलरी के, इनको अगर आप कर लेते हो तो बेस्ट है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना। ये देखो इसमें आप लोग क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए, very good question, question number two बहुत अच्छा है। अच्छा अगर आप डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन करोगे दोस्तों तो जो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है वो भी आपके बहुत इजीली हो जाएंगे। ये देखो, श्रीकांत हैज टू सन्स, श्रीकांत के दो बच्चे हैं। He is in receipt of children education allowance, उसको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिलता है 150 per month for his elder son. Elder son के लिए डेढ़ सौ रुपया महीना मिलता है और यंगर सन के लिए सेवेंटी रुपीज पर मंथ मिलता है श्रीकांत को। Both his sons are going to school. He also receive the following allowance, transport allowance भी मिलता है 1800 पर मंथ। लेकिन देखो क्वेश्चन में कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है कि मिस्टर श्रीकांत हैंडीकैप्ड है, तो जब तक नहीं लिखेगा तो हम हैंडीकैप्ड कैसे मान लें। ट्राइबल एरिया अलाउंस भी 500 रुपया महीना दिया हुआ है। आपको पूछा है कंप्यूट हिज टैक्सेबल अलाउंस, आपको श्रीकांत के लिए टैक्सेबल अलाउंस निकालना है। तो बहुत सिंपल है। जैसे अगर मैं चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस की बात करूं तो <clears throat> सबसे पहले हम एल्डर की बात करें तो एल्डर का 150 मिला है, 100 रुपया का एग्जम्पशन है और इन एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन हम तो पूरे 12 महीने मानेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा 50 इंटू ट्वेल्व, जो टैक्सेबल पार्ट है, 50 इंटू ट्वेल्व छह सौ रुपया आएगा, सॉरी।
ये हमारा 600 रुपया निकल कर आएगा। ऐसे ही हमारा जो यंगर वाला सन है, यंगर 70, तो एग्जम्पशन भी 70 मिलेगी। आपको पता है ना लिमिट फिक्स है, 100 रुपया मैक्सिमम है तो 70 मिला है तो 70 मिलेगी, तो ये जीरो आएगा। तो 600 रुपया तो ये ले लो टैक्सेबल में। इसके बाद ट्रांसपोर्ट अलाउंस, ये 1800 पर मंथ है इंटू 12, यहाँ हम एग्जम्पशन नहीं लेंगे, ये 21600 आ गया। फिर आएगा ट्राइबल एरिया अलाउंस, तो 500 में से ट्राइबल एरिया में 200 रुपया की छूट मिलती है, इंटू 12 कर लो तो 3600 रुपया ये ले लो, तो टैक्सेबल पार्ट कितना आएगा 25,800, ये आएगा हमारा टैक्सेबल अलाउंस। चलो एक बार आंसर देख लेते हैं। ये देखो, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा taxable allowance in the hands of mister Shrikant. Elder son का ये कर दिया, देखो 100 रुपया माइनस करके 600, यंगर सन का जीरो आएगा। ट्रांसपोर्ट अलाउंस पूरा टैक्सेबल होगा बिकॉज हैंडीकैप्ड एम्प्लॉय नहीं है। ट्राइबल एरिया में 200 रुपया की छूट मिलेगी, 12 मंथ से मल्टीप्लाई करेंगे 3600 आएगा, तो टोटल टैक्सेबल अलाउंस आएगा 25,800। हमारा भी क्या आया था बोलो, 25,800। बोलो समझ में आया या नहीं आया आपको? वेरी सिंपल, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आज हम दोस्तों इसको यहीं तक करेंगे, बाकी के बचे हुए प्रोविजन एक बहुत ही स्पेशल अलाउंस है जिसको हम लोग एचआरए बोलते हैं, वो भी मैं आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में करा के चलूंगा। बाकी आपको कोई भी कंफ्यूजन रहता है, डाउट रहता है तो ऐप के अंदर मेरा कॉन्टैक्ट नंबर अवेलेबल है, और यूट्यूब पर अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा, तो वहां पर आप मुझे व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हो। तो चलिए जी दोस्तों, thank you so much. Last में जाते जाते एक ही बात बोलूंगा, जोश दिल में जगाते चलो और जीत के गीत गाते चलो। Thank you very much.